बच्चों, आप सभी अपने आसपास ऐसे बहुत सारे जीवों को देखते होंगे। जैसे हम अपने कमरे में छिपकली है, मच्छर, मक्खी देखते हैं। यदि घर से बाहर निकले मैदान में तो हमें गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा, गधा ये सब नज़र आते हैं। और ऐसे भी कुछ जीवों के बारे में आप जानते हैं कि जैसे लार्जेस्ट एनिमल जो है वो ब्लू व्हेल है, डॉल्फिन है, और ऐसे बहुत सारे जीव जो हमारे इस वर्ल्ड में यानी इस दुनिया में पाए जाते हैं, इस एटमॉस्फेयर में पाए जाते हैं। बहुत से जीवों के बारे में आप जानते होंगे और बहुत से जीवों के बारे में आप नहीं भी जानते होंगे। कुछ ऐसे भी जीव हैं जो यहाँ पर अदृश्य हैं, इनविजिबल हैं, मतलब कि वो सूक्ष्म जीव हैं यानी माइक्रोस्कोपिक जीव हैं जिनको हम माइक्रोस्कोप की मदद से देख सकते हैं। तो सजीव चाहे वो सूक्ष्म जीव हो, चाहे डॉल्फिन या ब्लू व्हेल जैसे बड़े जीव हों, या हाथी घोड़ा या हम खुद स्वयं भी, सभी सजीव जो हैं वो कोशिका से मिलकर बने होते हैं। आपने कोशिका के बारे में पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा, कोशिका की संरचना के बारे में जाना होगा, उसके कोशिकांगों के बारे में जाना होगा, और आप इस कक्षा में भी यानी ग्यारहवीं में भी कोशिका के बारे में विस्तृत से जानकारी जो है अगले अध्यायों में आप लेंगे। तो मुख्य बात जो हम यहाँ कहना चाह रहे हैं कि सारे सजीव, चाहे वो एक कोशिकीय हो, चाहे वो बहुकोशिकीय हो या सूक्ष्म जीव हो, हर एक का शरीर जो है वो कोशिका से मिलकर बना होता है। अब हमने कुछ किंगडम के बारे में भी जानते हैं। जैसे यदि ये मोनेरा किंगडम की बात करें या प्रोटिस्टा किंगडम की बात करें तो मोनेरा का एग्जाम्पल जो है वो बैक्टीरिया है, जीवाणु है। और ऐसे ही यदि प्रोटिस्टा की बात करें तो इसमें जो है अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लिना आता है। तो ये जो मोनेरा और प्रोटिस्टा किंगडम के जो जीव हैं वो एक कोशिकीय होते हैं, यानी इनका बॉडी जो है वो आप जैसे देख रहे हो एक कोशिका से ही मिलकर बना होता है। लेकिन जो और किंगडम है लाइक प्लेंटी है, फंजई है, एनिमेलिया है, इनके जो जीव हैं वो एक से अधिक कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। तो जो एक कोशिका से बने होते हैं उनको हम एक कोशिकीय जीव कहते हैं, और जो बहुकोशिका यानी कि एक से ज़्यादा कोशिकाओं से बने हुए हैं, ये कुछ एग्जाम्पल आप देखते हो, तो ये जो हैं बहुकोशिकीय जीव कहलाते हैं। और ये जो बहुकोशिकीय जो आप जीव देख रहे हो, ये बहुकोशिकीयता यानी मल्टी सेलुलरिटी जो है, ये इनका कैरेक्टर है यानी फीचर है यानी लक्षण है। तो ये सब आपने बातें जानी कि सारे सजीवों का जो शरीर है वो कोशिका से मिलकर बना होता है। अब एक बात और गौर करते हैं हम, सारे सजीवों की यदि हम बात करते हैं तो हम कुछ मुख्य लक्षणों के बारे में हमारा ध्यान जाता है। वो क्या है? जैसे हम जानते हैं कि सारे सजीवों में जो प्रक्रिया है वो बहुत सारी होती हैं, जैसे पोषण की है, रेस्पिरेशन की है, सर्कुलेशन की है, ग्रोथ है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, प्रजनन की प्रक्रिया है। तो ये सारी प्रक्रियाएँ सजीवों में वो पाई जाती हैं। तो गौर करने वाली बात ये है कि जो एक कोशिकीय जीव हैं और बहुकोशिकीय जीव जो हैं उनमें ये जो प्रक्रिया है वो किस तरीके से होती होगी। अब एक कोशिकीय जीव में जैसे कि अमीबा या पैरामीशियम या बैक्टीरिया की बात करें तो उनमें जो न्यूट्रिशन है या रेस्पिरेशन है या सर्कुलेशन है वो किस तरीके से होता होगा। तो कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि अगर हम अमीबा में देखें, यदि अमीबा में देखें तो ये फूड किस तरीके से लेता है, तो इसमें स्यूडोपोडिया होता है, वो स्यूडोपोडिया के थ्रू उसके जहाँ फूड पार्टिकल्स होता है, आप ये देख रहे हो फूड पार्टिकल्स की ओर कैसे वो स्यूडोपोडिया बना रहा है, उस ओर वो आगे बढ़ता है और लेता है। अब ये फूड तो ले लिया, अब इसका डाइजेशन ज़रूरी है क्योंकि डाइजेशन नहीं होगा, पाचन नहीं होगा तो ऊर्जा भी नहीं मिल सकती है। हम सभी जानते हैं कि हमें ऊर्जा जो है वो भोजन से ही मिलती है। तो अब पाचन की प्रक्रिया में क्या है, इसके अंदर जो है एंजाइम्स हैं जो भोजन का पाचन करेंगे। अब पाचन की भी प्रक्रिया हो गई, इसके बाद जो है वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं। वेस्ट प्रोडक्ट का मतलब है कि उत्सर्जी पदार्थ बनते हैं। अब इन उत्सर्जी पदार्थों का भी शरीर से बाहर निकलना ज़रूरी रहता है। तो ये भी जो है, ये सारी प्रक्रिया जो है इनमें अमीबा में जो एक कोशिका के द्वारा ही संपन्न होती है। इनके अलावा जो और भी एक कोशिकीय जीव हैं, चाहे वो पैरामीशियम है, चाहे वो युगलिना है, चाहे कोई और भी जीव हो, उन सब में ये सारी जैविक प्रक्रियाएं एक कोशिका के द्वारा ही संपन्न होती हैं। अब ये तो हमने इनके डायग्राम के थ्रू या कुछ वीडियो के थ्रू हम इनके बारे में ये जान लिया, लेकिन अब विचार करने वाली बात है कि ऐसी बहुत सारी प्रक्रियाएं, जैविक प्रक्रियाएं जो बहुकोशिकीय जीवों में होती है। अगर हम अपनी स्वयं की बात करें तो हम कौन-कौन सी जैविक प्रक्रियाएं करते हैं, आप कुछ आ, सोच के देखिए और उसको लिखिए कि आप सुबह से उठकर कितनी सारी आपके द्वारा प्रक्रियाएं होती रहती हैं। कुछ आपको बाहर नज़र आती होंगी, लेकिन ऐसी बहुत सारी प्रक्रियाएं हैं जो हमारे शरीर के अंदर होती हैं।
अब बाहर में जैसे मैं बात करूं तो आप चलते हो, दौड़ते हो, लिखते हो, सोचते हो और खाना खाते हो, सांस लेते हो, आ, आ, आप आपकी बॉडी में जो अंदर में जो है वो भी ऐसी कई सारी प्रक्रियाएं हो रही हैं। तो ये बाहरी वाली तो आप देख पा रहे हो, ऐसी बहुत सारी प्रक्रियाएं हो रही हैं, लेकिन अंदर में भी हम जा रहे हैं, जान रहे हैं, जैसे फेफड़े लंग्स को जानते हो आप, फूलते और सिकुड़ते हैं, हार्ट पंपिंग होता है, आ, बहुत सारे आपको संवेदनाओं का एहसास होता है। मान लो कांटा चुभ गया है या तेज़ रोशनी आंखों के सामने आ गई है तो आंखें छोटी हो जाती हैं, कांटा चुभ जाता है तो हमारा हाथ वहाँ से हट जाता है। तो ये बहुत सारी जो जैविक प्रक्रियाएं हैं, अब ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में यानी बहुकोशिकीय जो जीव हैं उनमें किस तरीके से होती है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो जो भी प्रक्रियाएं ये आ, किसी बहुकोशिकीय जीव में यदि होती हैं तो ये जो है एक कोशिका, हम जैसे बात की है कि सभी सजीवों का शरीर जो है कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, तो अमीबा तो एक कोशिकीय जीव है, लेकिन यदि हम ब्लू व्हेल की बात करें जो लार्जेस्ट एनिमल है, तो उनमें कितनी कोशिकाएं होंगी? आप विचार करके देखिए, अरबों खरबों कोशिकाएं होंगी। तो ऐसे ही हमारे भी शरीर में बहुत सारी इनडेफिनेट मतलब इनफाइनाइट नंबर कह सकते हैं वो कोशिकाएं हैं। तो अब कौन सी कोशिका क्या काम करेगी, क्या काम करेगी का मतलब जैसे हमने अभी बात की कि आंखें हमारा देखने का काम करती हैं, कान सुनने का काम करते हैं, दांत चबाने का काम करते हैं, पैरों से हम चलते हैं, हार्ट जो है पंपिंग कर रहा है ब्लड का, और लंग्स जो है वहाँ पर गैसीय आदान प्रदान हो रहा है। तो कौन सी कोशिकाएं क्या काम करेंगी, ये महत्वपूर्ण बात है। तो यही सारी बातें जो हैं हम आ, कक्षा ग्यारहवीं के एक अध्याय प्राणियों का संरचनात्मक संगठन यानी स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स के अंतर्गत हम पढ़ेंगे। तो कोशिकाएं जो हैं वो समूह में काम करती हैं, जिसको ग्रुप ऑफ सेल्स कहते हैं। और ये ग्रुप ऑफ सेल्स जो है वही ग्रुप ऑफ सेल्स जो एक पर्टिकुलर काम करता है और विशेष काम करता है, और विशेष कार्य करने के लिए ही ये डिफ्रेंशिएटेड होता है। जैसे आँख देखने का काम कर रही है, कान सुनने का काम कर रहा है, तो वो जो ग्रुप ऑफ सेल्स है वो ग्रुप ऑफ सेल्स पर्टिकुलर विशिष्ट काम कर रहा है। और ये जो अलग-अलग काम अलग-अलग कोशिकाओं के समूह के द्वारा होता है, इसको जो है डिवीज़न ऑफ लेबर कहते हैं, यानी श्रम का विभाजन कहते हैं। जैसे हम ग्रुप में रहते हैं या हम जैसे क्लास में हैं तो क्लास में हम क्या करते हैं कि मान लो पाँच छः काम है तो हम क्या करते हैं, ग्रुप में बांट देते हैं। आ, सारे लोग सारा काम करेंगे तो मुश्किल हो जाएगी या प्रॉपरली बैलेंस तरीके से काम नहीं होगा। तो इसी तरीके से हमारे शरीर में भी ऐसा ही मामला है कि कुछ कोशिकाएँ जो हैं ग्रुप में रहती हैं और वो एक पर्टिकुलर विशिष्ट काम करती हैं। तो ये जो काम हो रहा है इसको जो है डिवीज़न ऑफ लेबर कहते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपको आते भी हैं कि what is the division of labour या श्रम का विभाजन किसे कहते हैं। तो ये विशिष्ट कार्य के लिए यदि ये भिन्नित हो गई हैं तो इसको डिवीज़न ऑफ लेबर कह रहे हैं। आ, फिर आ, हम ये बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू, जैसे ब्लड सेल्स हैं। आप जानते हो ब्लड सेल्स यानी लाल रक्त कोशिकाएं, आपने आरबीसी डब्ल्यूबीसी का नाम सुना होगा। तो ये आरबीसी जैसे वो क्या काम करती है, तो उसका काम क्या है, परिवहन का काम है। ऐसे ही मसल सेल्स हैं यानी पेशी कोशिकाएं हैं, इनका क्या काम है, ये मूवमेंट का काम करती है। अभी जैसे मैं हाथ भी हिला रही हूँ, हम पैर हिलाते हैं, जो ये तो बाहर ही आपको दिखता है, तो ये जो मूवमेंट हो रहा है, जो गति हो रही है, ये गति किसके कारण हो रही है, पेशी कोशिकाएं हैं यहाँ पर, वो पेशी कोशिकाएं ही क्या करती हैं, गति या मूवमेंट का काम करती हैं। और यदि हम जनन कोशिकाओं की बात करें तो जनन कोशिकाओं का क्या काम है, जनन का यानी प्रजनन का काम है। ऐसे ही तंत्रिका कोशिका के बारे में आपने जाना होगा, तो तंत्रिका कोशिका का क्या काम है, तंत्रिका कोशिकाएं जो हैं वो सूचनाओं का आवागमन करती हैं। सूचनाओं का आवागमन का मतलब है जैसे आप मेरी बात सुन रहे हैं तो आप किसके द्वारा सुन रहे हैं, अभी तो आप वीडियो के द्वारा देख रहे हैं, लेकिन आप जब आपस में बात करते हैं तो आपस में बात करते हैं तो वो सुनने का जो माध्यम है वो हवा के द्वारा वो जो आवाज़ है वो आपके कानों तक पहुंचती है और कानों के द्वारा जो है आप जो जो भी बात है वो ब्रेन तक जाती है। तो ये सूचनाओं का आवागमन है। आप देखने का काम करो, ऐसे बहुत सारी प्रक्रियाएं हैं जो होती रहती हैं, वो तंत्रिकाएं जो हैं वो सूचनाओं के आदान प्रदान का काम करती हैं। तो ये जो पर्टिकुलर एक काम सेल्स के द्वारा किया जा रहा है, ये जो है वो टिश्यू कहलाता है यानी ऊतक कहलाता है। तो ऊतक क्या है, ऊतक क्या की हिस्ट्री क्या है, उसका इतिहास क्या है और ऊतक के कौन-कौन से प्रकार हैं, ऊतक के क्या काम हैं, तो ये सब बातें जो हैं हम इस अध्याय के अंतर्गत करेंगे।
तो अगर यदि हम बेसिकली यदि ऊतक की बात करें तो व्हाट इज़ टिश्यू? तो टिश्यू जो है वो आ, जो ग्रुप ऑफ सेल्स है, यानी एक समान कार्य करने वाली कोशिकाएँ, जिनका क्या होना चाहिए, ओरिजिन भी समान होना चाहिए, उनका स्ट्रक्चर समान होना चाहिए और उनका जो डेवलपमेंट है वो समान होना चाहिए, और फिर मुख्य बात उनका कार्य में समानता है, यानी वो सभी जो कोशिकाएँ हैं वो एक ही तरीके का कार्य संपन्न कर रही हैं, तो वो जो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं वो टिश्यू कहलाता है। तो बच्चों हमने देखा कि समान कार्य करने वाले कोशिकाओं का जो समूह है वो ऊतक कहलाता है, और ये जो कोशिकाएँ जो हैं वो साइज एंड शेप में समान होती हैं। ये एक विशिष्ट कार्य करती हैं और दूसरी जो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं उससे वो अलग होती हैं, यानी एक ग्रुप ऑफ सेल्स एक काम करेगा, दूसरा ग्रुप ऑफ सेल्स जो है वो दूसरा काम करेगा। और ये जो है ये कोशिकाओं के समूह से जो है वो विभिन्नता प्रदर्शित करती है, मतलब एक ग्रुप ऑफ सेल्स जो है दूसरे ग्रुप ऑफ सेल्स से विभिन्न होगा, वेरिएशन होगा, आ, उसके साइज में, शेप में, डेवलपमेंट में, ओरिजिन में एंड फंक्शन में। तो ये विभिन्नता प्रदर्शित करती है। और मुख्य बात जो है वो जंतुओं के जो ऊतक हैं इनके कोशिकाओं में एक विशिष्ट प्रकार का पदार्थ का निर्माण होता है जो इन्हें यानी सेल्स को आपस में जोड़ने का काम करता है, और ये एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड या एक्स्ट्रा सेलुलर सब्सटेंस कहलाता है, और ये विशिष्टता होती है। और यही चीज़ जो है ये इनके व्यक्तिगत आइडेंटिफिकेशन की रहती है, यानी इसी चीज़ से इनको जो है ये पहचान मिलती है। लेकिन कुछ ऐसे भी टिश्यू हैं जैसे कि एपिथेलियल टिश्यू है, इनमें ये इंट्रासेलुलर सब्सटेंस जो है वो नहीं पाया जाता है। तब इस स्थिति में कोशिकाएं आपस में कैसे जुड़ेंगी, तो इनमें जो है डेस्मोसोम या सेल जंक्शंस होते हैं जिसके द्वारा ये कोशिकाएं आपस में जुड़ी रहती हैं और ये ग्रुप में रहती हैं और फिर ये ग्रुप में ही काम करती हैं। अब यदि हम इसके इतिहास की बात करें, यानी कि ऊतक जो है वो सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने देखा था, किस वैज्ञानिक ने इसका वर्णन किया था, तो सबसे पहले जो है 1799 में मॉरी फ्रैंकिस जेवियर बिचट जो है उन्होंने सबसे पहले इस ऊतक को देखा था। और कहाँ देखा था, तो मनुष्य के शरीर में रोगग्रसित ऐसी कुछ कोशिकाओं का समूह था, गुथी हुई संरचनाएं थीं और गुथी हुई संरचनाओं को ही उन्होंने टिश्यू का नाम दिया था, यानी ऊतक कहा था।
और मज़ेदार बात ये है बच्चों कि हम ये जानते हैं कि कोशिका का विकास, जो कोशिका की जो खोज है 1665 में रॉबर्ट हुक ने कर ली थी, और यहाँ हम क्या बात कर रहे हैं, 1799 की बात कर रहे हैं। तो बिचट ने भी क्या किया था कि माइक्रोस्कोप का उपयोग नहीं किया था, जबकि हम ये जान रहे हैं कि रॉबर्ट हुक ने अपने ही बनाए गए एक माइक्रोस्कोप में जो कॉर्क सेल्स को देखा था, पहली बार जो देखा था। तो अब 1799 तक में भी बिचट ने माइक्रोस्कोप का उपयोग नहीं किया और जो आँखों से दिखाई देने वाली जो कोशिकाओं का जो समूह था उस आधार पर उन्होंने ऊतक को तीन भागों में बांटा। तो जैसे उन्हों उनको ऐसे कुछ कोशिकाओं का समूह लगा जो रेशेदार थे, यानी रेशों के समान वो दिखाई दे रहे थे, उसको उन्होंने फाइबर्स कहा। ऐसे ही कुछ पानी के समान तरल पदार्थ था, उसको उन्होंने सिरस कहा। और तीसरा कुछ चिपचिपे थे, मतलब जो कोशिकाओं का ऐसा समूह था जो चिपचिपा था, उसको उन्होंने म्यूकस कहा। तो इस तरीके से शुरुआत जो है वो टिश्यू की यहाँ से हुई। इसके बाद कुछ और वैज्ञानिक थे, उन्होंने भी इस पर काम किया, जैसे कि नहमिया ग्रीव हैं एक वैज्ञानिक, इन्होंने पौधों में आ, काम किया। पौधों में उन्होंने दो प्रकार के आ, दो प्रकार के भाग देखे, जैविक भाग देखे, जिसको उन्होंने एक को पिथी कहा और एक को वुडी कहा। इसी तरह आपने श्लीडन एंड श्वान का नाम सुना होगा, जिन्होंने कोशिका सिद्धांत दिया था। तो उन्होंने भी क्या किया, देखा जब कि पक्षी के पंख की आड़ी काट में वैसी ही कोशिकाओं को देखा जैसा कि नेहमिया ग्रीव ने पौधों में देखा था। अब यहाँ पर फिर से हमें विचार करने वाली बात है कि पौधे और जंतुओं के जो ऊतक हैं, क्या उनमें समानता है? तो वैज्ञानिकों ने यही देखा कि आ, कहीं पर कुछ अंतर है, बाकी बेसिकली कहा जाए तो पौधों और जंतुओं के ऊतकों में समानता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम इनको अलग-अलग कर लेते हैं और अलग-अलग तरीके से ही उसको पढ़ते हैं। चूँकि आपने इससे पहले वाले एक अध्याय में पौधों में ऊतकों के बारे में पढ़ा होगा, मेरिस्टेमेटिक ऊतक हैं, कॉम्प्लेक्स टिश्यूज हैं, उनके बारे में पढ़ा होगा। लेकिन यहाँ पर आप ये भी देखिए कि जो जंतुओं में जो ऊतक है उनमें जो है वो Nehemiah Grew and Schleiden and Schwann ने जब अपने अध्ययनों में देखा तो दोनों के ऊतकों में काफ़ी सारी समानताएं थी, लेकिन कुछ जो वो अंतर था। इसके बाद एक और वैज्ञानिक नेगेली थे, उन्होंने पौधों में ही दो तरीके का उनको क्लासिफाई किया, एक फॉर्मेटिव और स्टेबल के आधार पर उन्होंने दो भागों में बांटा, यानी जाइलम एंड फ्लोएम के फॉर्म में। जाइलम जो है, जैसे हम जानते हैं कि वो जल और खनिज लवणों का संवहन करते हैं और फ्लोएम क्या करते हैं, भोज्य पदार्थ जो पत्तियों में बनता है उसको पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाने का काम करते हैं। तो इस तरीके से वैज्ञानिकों ने ऊतकों में उनकी कोशिकाओं की किस तरीके से व्यवस्था थी, किस तरीके से कार्य किया जाता था, ये सब देखा और फिर फाइनली कहना चाहिए कि इस निर्णय पर पहुँचे कि पौधे और जंतुओं में जो अंतर तो होता ही है, लेकिन बहुत कुछ जो है उनके ऊतकों में समानता होती है। क्योंकि जैसे हम पौधों में बात करते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की, तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो है वो प्रविभाजी ऊतक जो है वो कहाँ पाया जाता है? टिप, रूट टिप पर, स्टेम के टिप पर पाया जाता है, यानी जहाँ पर वृद्धि करने वाली कोशिकाएं होती हैं। तो ऐसे ही वैज्ञानिकों ने, श्लीडन एंड श्वान ने जंतुओं में भी ऐसे तेजी से वृद्धि करने वाली कोशिकाएं देखी, यानी उनका समूह देखा, यानी उन ऊतकों को देखा। तो अभी हमने इसके इतिहास की बात की। अब हम बात करेंगे बच्चों कि ऊतक जो है वो टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन यानी ऊतक का संगठन किस तरीके से होता है एंड ऑर्गन सिस्टम क्या है, अंग तंत्र क्या है, ये भी जानना हमें ज़रूरी है, क्योंकि हम आ, अंग की और अंग तंत्रों की बात तो करते हैं, लेकिन कितने तरह के तंत्र हमारे शरीर में हैं, कौन सा तंत्र कौन से अंगों से मिलकर बना होता है, तो ये अभी हम लोग देखेंगे। तो एक्चुअली जो अभी हमने बात की कि ग्रुप ऑफ सेल्स जो है वो टिश्यू कहलाता है। अब टिश्यू का जो ग्रुप है, यानी टिश्यू क्या है, ऊतक के भी एक समूह बन जाता है, तो वो समूह मिलकर अंग बनाता है। अब वो जो ग्रुप ऑफ टिश्यू है वो क्या काम करेगा, समान काम करेगा, वो अंग बनाएगा। अब कुछ अंग मिलकर, यानी अंगों का कुछ समूह है, वो मिलकर एक विशेष कार्य को संपादित करते हैं, तो वो बन जाता है अंग तंत्र, यानी ऑर्गन सिस्टम बन जाता है। अभी हम अंग तंत्र कितने हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सभी अंग जो हैं एक या विभिन्न प्रकार के ऊतक से मिलकर बने होते हैं और ये अंग का समूह जो है वो अंग तंत्र बनाता है। अब बेसिकली यदि हम देखें कि हम जो ह्यूमन बीइंग है उसका संगठन किस तरीके से होता है, उसकी शुरुआत किस तरीके से होती है, तो सबसे पहले जो है वो कोशिका आता है, क्योंकि वो सबसे छोटी स्मॉलेस्ट यूनिट है। अब ये जो कोशिका है, ये कोशिका का जो समूह है वो क्या बना रहा है, वो ऊतक बना रहा है। अब ऊतक का समूह जो है वो क्या बना रहा है, अंग बना रहा है, और अंगों का समूह जो है वो अंग तंत्र बनाएगा, और अंग तंत्र से एक शरीर यानी एक जीव का निर्माण होता है। ये हम जानते हैं कि पौधे और जंतुओं में यदि देखा जाए तो पौधे का जो बॉडी सिस्टम होता है वो सरल प्रकार का होता है कंपैरेटिवली जंतुओं के, यानी animals का यानी जंतुओं का जो स्ट्रक्चर है वो जटिलता लिए रहता है। तो यहाँ पर जो अंग तंत्र की बात करेंगे या टिश्यू की बात करेंगे या अंगों की बात करेंगे तो यहाँ पर जो उनकी संरचना में क्या है वो जटिलता पाई जाती है। तो इस तरीके से यदि हम देखें तो कोशिका जो संगठन है वो कोशिका से शुरू होता है, और कोशिका भी हम जानते हैं उसमें ऑर्गेनल्स होते हैं और उसमें ऐसे बहुत सारे केमिकल, केमिकल माने रासायनिक पदार्थ होते हैं, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन, अमीनो एसिड है, पानी है, गैसेस हैं। तो इस तरीके से ये अगर और भी शुरुआत से बात करें तो एटम है, एटम से फिर मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल से फिर वो सेल बनेगी, सेल से टिश्यू बनेगा, टिश्यू से ऑर्गन बनेगा, और ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से एक बॉडी यानी शरीर बनेगा। तो इस तरीके से हमने ऑर्गन सिस्टम की बात करी। अब हम बात करेंगे कि हमारे शरीर में कौन-कौन से अंग तंत्र पाए जाते हैं।